नमस्ते ट्रेडर्स, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो ट्रेडर्स, यहाँ पे Bank Nifty और निफ्टी का देख लेते हैं आज का price action analysis. कंप्लीटली हमें एक साइलेंट मार्केट देखने को मिला है। अगर आप देखोगे यहाँ पे, अगर यहाँ से यहाँ तक के रेंज को देखें तो ऑलमोस्ट 170 180 पॉइंट का रेंज है, यानी 180 पॉइंट के रेंज में पूरा Bank Nifty यहाँ रुका रहा है। मतलब मान लो कल जो क्लोजिंग के टाइम मोमेंटम आया था वो भी पूरा रेंज मार्केट ने आज कवर नहीं किया, यानी कम्प्लीटली यहाँ पर Option सेलर का मार्केट चल रहा है और इस सिचुएशन में Option बायर को ज़्यादा पैसे नहीं मिलने वाले हैं। यहाँ पे प्रॉफिट कौन कर सकता है? यहाँ पर प्रॉफिट वही कर सकता है जिसका बाय लक या बाय चांस आप कह लो एंट्रीज ऐसे जगह पे हो गई जहाँ से मार्केट मूव कर गया। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि अगर आप कोई भी सिचुएशन टेक्निकल एनालिसिस की यूज़ करते हो, उसके बिहाफ पे आप एंट्री करते हो, तो आपको मार्केट या फिर पहले निकाल देगा या फिर आपको स्टॉप लॉसेस अपने बड़े रखने पड़ेंगे। और अगर आप स्टॉप लॉस बड़े रखोगे तो फिर आप रिस्क रिवॉर्ड भी बड़े रखेंगे, तो उतना रिस्क रिवॉर्ड मार्केट आपको अचीव करके देगा ही नहीं। यानी इस मार्केट में अगर आपको प्रॉफिट करना है तो आपको 0.5 का रिवॉर्ड और यहाँ पर आप 1 का आपको रिस्क रखना पड़ेगा। मतलब जनरली बता रहा हूँ, अगर आप एक लंबा ट्रेड करते हो। बाकी अगर आप एक मोमेंटम ट्रेडर हो, मोमेंटम मतलब क्विक मोमेंटम या फिर आप स्कैल्पर हो, तो आप इसमें पैसा बना सकते हो। बट वही दिक्कत है, स्कैल्पिंग में भी बहुत सारे फॉल्स सिग्नल यहाँ पे मिल रहे थे। तो जनरली ऐसा होता है, देखो ये मार्केट का साइकिल है यहाँ पर, तो इस साइकिल में कभी-कभी वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है और कभी वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो दोनों सिचुएशंस में हमें देखना पड़ेगा। अगर किसी के पास कैपिटल अच्छा है तो I will suggest कि उसे यहाँ पे Option सेल ही करना चाहिए, उसे इजीली यहाँ पे पैसा मिलने वाला। पैसा बनने से मतलब है, वो कहाँ से बने कैसे बने इससे मतलब नहीं। तो यहाँ पे ज़बरदस्ती Option बाइंग मत करिएगा। अगर आपको कोई यहाँ पर प्रॉपर दिखता है मूवमेंट तो आप Option बाइंग में जंप इन करिए। कुछ दिनों तक मार्केट में भी ऐसा ही चलने वाला है। अब देखो वोलेटिलिटी मार्केट में कैसे फिर से आ सकती है, ये तभी आएगी दोबारा जब कोई न्यूज़ बेस्ड या फिर कोई इवेंट बेस्ड चीज़ें हैं जो मार्केट को फिर से मूव करवाएंगी। नहीं तो ये जो कामनेस है ना मार्केट में, मतलब मार्केट इतना शांत है, साइडवेज रेंज में बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है, वो रह सकता है कुछ दिनों तक और। तो आपको बस छोटे-छोटे मूवमेंट्स पे भी फोकस करना है, बिग टारगेट्स को कम्प्लीटली मना कर दीजिए। One is to one best है इस जगह पे रिस्क रिवॉर्ड अगर आप एक मोमेंटम ट्रेडर हो तो। और अगर आप वो वाले हो जो 200 पॉइंट जिनका स्टॉप लॉस ही 200 पॉइंट से शुरू होता है कि 0.4, 0.3% ऑफ Bank Nifty मेरा स्टॉप लॉस रहेगा, तो इस टाइम आपके लिए सिचुएशंस बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएंगे। तो सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को चेंज करने की आदत डालिए। यहाँ पे कुछ खास एनालिसिस कर भी नहीं सकते हम, इस रेंज में यहाँ ओपन हुआ था, मेरा प्लानिंग यहाँ पे बाइंग का था, दोनों इंडेक्स में बाइंग का प्लानिंग था। निफ्टी में भी आप देखोगे तो मेरा बाइंग का प्लानिंग था, बट निफ्टी यहाँ पर इसका क्लियर कट ब्रेकडाउन दिखाता है, तो यहाँ पे मुझे कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। मैं एक बार यहाँ से बाइंग करना चाहता था, बट नीचे जाता तो नीचे सेलिंग का भी प्लान था, बट मार्केट वन गो में काफ़ी बड़ा निकल गया। यहाँ 15 मिनट का चार्ट मैंने ओपन कर रखा है, तो यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ निकल गया, तो इसलिए इसमें अपॉर्चुनिटी मिले नहीं। तो अब मेरे पास Option बना था Bank Nifty का, तो आप देखो Bank Nifty इस सपोर्ट जोन को होल्ड कर रहा था, यहाँ पे आया Bank Nifty ऊपर गया और फिर एक हायर हाई का पैटर्न बनाता हुआ दिखा रहा। तो यहाँ कहीं अगर आप बाइंग करते हो तो इसका प्रॉपर स्टॉप लॉस भी यहाँ बैठता है, बट आपको अगर दिख रहा है कि मार्केट नहीं मूव करना चाह रहा है कल के जोन में, तो फिर मैंने यहाँ कहीं फिर इसको निकाल दिया था। जब इस लो के आसपास आ गया तो फिर मैंने इसको निकाल दिया था। और आप दिन भर देखोगे तो मुझे प्रॉफिट नहीं मिलता इस ट्रेड में। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि डीके हो चुका होता। लास्ट के टाइम अगर बैठे रहता तो थोड़ा प्रॉफिट मिल सकता था, बट डीके हो जाता और बहुत ज़्यादा यहाँ पर मेरा कैपिटल फंसा हुआ रह जाता। अगर कोई और अपॉर्चुनिटी दिखती तो वहाँ भी मैं नहीं प्ले कर पाता। तो इसलिए मैंने यहाँ पर एग्जिट करता और उसके बाद कोई ट्रेड और आज मार्केट में नहीं बना। एक मैं प्रो टिप इसमें ये देना चाहूँगा कि जब भी मार्केट बहुत छोटे रेंज में साइडवेज हो जाता है ना, तो उस सिचुएशन में कभी भी आप ज़्यादा ट्रेंड लाइन पर फोकस मत किया करें। मतलब अगर आप एक मिनट का चार्ट खोलोगे और यहाँ पे आप multiple trends line multiple trend lines भी ड्रॉ कर सकते हैं, मतलब मल्टीपल के आपको हर जगह ट्रेंड लाइन्स दिख ही जाएंगी, बट वो सारी ट्रेंड लाइन्स की क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है एक मिनट के टाइम फ्रेम पे। तो आप कहीं भी अच्छे अच्छे ट्रेंड लाइन्स को भी ढूंढेंगे ना, ब्रेकआउट फेल हो जाएगा। इधर से आप देखो यहाँ से ऊपर जाके रीटेस्ट किया, रीटेस्ट करके इतना फॉल है, फिर ऊपर, क्योंकि मार्केट के पास स्पेस ही नहीं है जाने का। और जब स्पेस नहीं है तो टेक्निकल एनालिसिस के टारगेट्स नहीं हिट होंगे। तो इस बात का ध्यान रखिए, जब तक मार्केट कंडीशन नॉर्मल नहीं होती है, थोड़ा ट्रेडेबल नहीं होता है मार्केट, तब तक आप स्टॉक्स में भी ट्राई कर सकते हो, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, नहीं तो आप Option सेलिंग कर सकते हैं अगर आपके पास फ्यूचर, मतलब अगर आपके पास कैपिटल अच्छा है। और अगर Option बायर है तो ये आपका पेशेंस टेस्ट हो रहा है कि मतलब अभी आप अपने कैपिटल बचा के रखो, मार्केट फिर ज़रूर मौका देगा आपको पैसे कमाने का। तो वो पेशेंस टेस्ट वाला टाइम है, कुछ दिनों तक चल सकता है, कुछ वीक्स तक भी चल सकता है। हो सकता है जनवरी या जनवरी में थोड़ी वोलेटिलिटी आए, नया ईयर आए। आपको पता है कि दिसंबर में जो एफ I I's होते हैं, जो Option में सबसे ज़्यादा ट्रेड एफ I I करते हैं, तो वो भी छुट्टी में चले जाते हैं, क्रिसमस उनका हॉलीडे रहता है, तो मतलब ये हॉलीडे सीज़न है वहाँ का, तो इसलिए हो सकता है पार्टिसिपेशन कम हो तो वोलेटिलिटी और ज़्यादा कम हो जाए। अब कल के लिए प्लान देखेंगे तो सिंपल ही है प्लान अभी, क्योंकि देखो अगर यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ये बहुत अच्छा ब्रेकआउट हमें दिख रहा है, बट ये ब्रेकआउट करके यहाँ इसको रेजिस्टेंस है, फिर यहाँ होल्ड करने लगा तो, तो फिर इसलिए इस सिचुएशंस में ना बड़े टारगेट हम प्लान नहीं कर सकते कि मुझे कोई बहुत बड़ा टारगेट मिल जाएगा। बट अगर मार्केट ऊपर या नीचे ब्रेक करता है मॉर्निंग के टाइम तो हमें अटेम्प्ट करना ही है, क्योंकि हो सकता है क्या पता वो दिन ट्रेंडिंग हो, मॉर्निंग के टाइम कहाँ से स्विंग्स बन रहे हैं, फिर तो हमें आइडिया लगेगा अच्छा मार्केट ने एक स्विंग फॉर्मेशन कर लिया तो उसको एक जोन मिल गया, हो सकता है इस जोन के बीच में आज दिन भर रह जाए। बट मॉर्निंग में हम एक इस जोन के ब्रेकआउट पे ऊपर साइड अटेम्प्ट करेंगे, इधर नीचे साइड करेंगे, और अगर यहाँ कहीं ओपनिंग होता है ना तो पेशेंटली वेट करेगा, इस लेवल को निकलने दीजिएगा। या फिर मार्केट डिप करके आपको नीचे से कहीं बाइंग देता है तो आप यहाँ कहीं भी बाइंग कर सकते हो। बट अगर यहाँ पे एग्रेसिवली इसको ब्रेक करता है तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि आपको हर जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई रेजिस्टेंस दिख जाएगा। तो एग्रेसिव ब्रेकआउट में आप बाइंग करोगे, रेजिस्टेंस लेके फिर साइडवेज हो जाएगा, आपका स्टॉप लॉस भी नहीं खाएगा, बट ये साइड साइडवेज हो जाएगा। तो इसीलिए इस सब सिचुएशन में अच्छा ये रहता है आप डिप पे बाइंग करो। अगर आपको कोई लेवल ब्रेक होते हुए दिख रहा है तो अगर आप डिप पे बाइंग करोगे तो टारगेट आपको एक्सटेंडेड मिलेगा थोड़ा। बट अगर आप फोमो में आके यहाँ हाई में बाई करते हो तो आपको छोटा सा टारगेट मिलेगा, जो रिस्क रिवॉर्ड सही नहीं बैठेगा, यानी आप ट्रेड से एग्जिट नहीं कर पाओगे। बट अगर आप डिप के बाद बाइंग करते हो तो आपको एक टारगेट का जोन मिल सकता है जहाँ पे प्रॉपर वन इस टू वन या one is to one point five के आसपास आप यहाँ पे बुक कर सकते हो।
और ट्रेडर्स, अगर आपको ऐसे साइडवेज मार्केट में ज़्यादा ही प्रॉब्लम होती है और आपको सीखना है तो आप हमारा Aatmnirbhar Option Buying Course का बैच 4 ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें मैं डिटेल में डिस्कस करता हूँ कि कैसे एक साइडवेज मार्केट को हमें अप्रोच करना चाहिए। जो 2-3 पॉइंट्स मैंने बताया ना आपको, ऐसे बहुत सारे न्यूमरस पॉइंट्स हैं जिसको डिटेल में वहाँ डिस्कस किया जाता है, ताकि आप साइडवेज मार्केट में भी कुछ ना कुछ तो कमा सके। डिफिकल्ट ज़रूर होता है, बट अगर आप अपने अप्रोच को चेंज कर पाएंगे तो आप कुछ ना कुछ पैसा मार्केट से ज़रूर साइडवेज मार्केट के टाइम भी कमा के निकल सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।